जो 25 बरस में नहीं हुआ वो अब होगा।
हमने कहा भाई हमारे साथ तो यही होगा।
एक ऐसे राइटर जिनकी सैलरी एक टाइम पे अमिताभ बच्चन से ज़्यादा थी, कौन है वो?
सलीम और जावेद।
बिल्कुल, और इन दोनों की एक डॉक्यूमेंट्री आ रही है Angry Young Men 20 अगस्त को रिलीज़ हो रही है प्रेजेंट कर रहे हैं सलमान भाई और Farhan Akhtar.
हम्म। हाँ अरे ब्रो लेकिन यार Farhan Akhtar और सली, ये Salman Khan क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये इन दोनों के पापा हैं जो जावेद अख्तर हैं और सलीम।
ये बड़ी आपने लेटेस्ट पीस ऑफ़ इंफॉर्मेशन दी है।
मुझे नहीं लगा था किसी को पता होगा यार ये बात तो मैंने सोचा ये मेरी जनरल नॉलेज जो इतनी कमाल की है मैं बता दूँ।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट सॉरी सॉरी फ़ोन नहीं नहीं नहीं।
आप सेल्फी लेना चाहोगे? सेल फ़ोन मिला।
ओ यार तुझे पता लगा?
कौन?
अबे Farhan Akhtar जावेद साहब का बेटा है।
क्या बात कर रहे और या और?
अभी बताया Prashant ने। और Salman Khan के पिताजी का नाम सलीम है।
आगे भी तो बताओ सलीम।
हाँ?
सलीम आगे?
खान?
खलीम खान है पूरा नाम नहीं बताया।
आगे बढ़ो। तो ऐसा है, उनकी डॉक्यूमेंट्री आ रही है और जो मेजर पार्ट वो हम सब जानना चाहेंगे कि वो दोनों 24 फ़िल्में की जिसमें से 22 हिट गई ब्लॉकबस्टर उसके बाद उन्होंने एक दूसरे को टाटा बाय बाय क्यों कह दिया?
ब्लॉकबस्टर। हाँ तो ये ये पूरी सीरीज़ में भी मुझे लगता है नहीं बताया जाएगा लेकिन ट्रेलर में तो उन्होंने इतना ही बताया है कि देखो ऐसे ही हमने एक दिन बैठ के सोचा कि बस बहुत हो गया।
नहीं बताया जाएगा। हाँ।
अब आप अपना काम करो मैं अपना काम करता हूँ छोड़ देते हैं।
छोड़ देते हैं पर
और वैसे 25 फ़िल्मों जो इन्होंने साथ में बनाई है जिसमें से 22 हिट गई है मुझे नहीं लगता कोई भी राइटर का डुओ या फिर इवन डायरेक्टोरियल जैसे राज और डीके आज के टाइम में इतना बढ़िया काम कर रहे हैं लेकिन मुझे लगता कि वो भी नहीं कर पाएँगे इतना कि 25 में से 22 जो फ़िल्में हैं वो सुपर डुपर हिट कर दे।
हम्म। मैंने ना मैंने ना कहीं पढ़ा था एक किसी फ़िल्म की सक्सेस पार्टी चल रही थी और तब शोले और दीवार नहीं आई थी।
हम्म। जी। अच्छा।
ठीक है? दीवार पहले आ गई थी रिलीज़ हुई थी शोले उसी साल बाद में हुई थी।
हम्म।
तो क्या हुआ कि दोनों Salim-Javed खड़े थे।
हम्म।
तो कहते एक ना डायलॉग याद आ रहा है मेरे दिमाग में अभी फ़िल्म का स्टोरी धुंधला धुंधला है पर डायलॉग मेरे को पता लग गया है मैं अभी यश चोपड़ा जी के पास जा रहा हूँ।
अच्छा। अच्छा।
तो यश चोपड़ा जी के पास जाते हैं बोलते हैं कि सर कहानी धुंधली है पर डायलॉग आपको अभी सुना रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
तो डायलॉग था मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता। और यश चोपड़ा जी दीवार के लिए उन्हें साइन कर लेते हैं एज राइटर
हाथों हाथ एक डायलॉग सुन के वाह यार ये डॉक्यूमेंट्री आपको पहले मिल गई है क्या कहीं कहीं पे?
ऐसा मैंने पढ़ा है।
ये कहीं से इनके सोर्सेज हैं जो सूत्र इनके लिए काम करते हैं वो इनको बता रहे हैं।
अरे! हाँ हाँ काम सूत्र।
हाँ काम सूत्र हैं जो वो इनको बता रहे हैं। लेकिन Angry Young Men देखो Angry Young Man टाइटल है लेकिन देखने से तो दोनों बड़े स्वीट लगते हैं।
हाँ।
ऐसा नहीं लगता कि बिल्कुल भी एंग्री है लेकिन डायलॉग इनके बिल्कुल ऐसे भारी भारी ऐसे ओ चाहे आप शोले कितने आदमी थे।
बिल्कुल।
और मतलब मुझे लग रहा है शोले जो है वो आज तक अपने शायद डायलॉग की वजह से ही जानी जाती है।
और बिल्कुल मतलब अभी भी इंडिया के one of the greatest film में उसका नाम दर्ज है।
पंद्रह अगस्त को रिलीज़ हुई थी।
पंद्रह अगस्त को 1975 को रिलीज़ हुई थी, ठीक है जी। उसके अलावा दीवार, त्रिशूल, डॉन, सीता गीता, मिस्टर इंडिया भी इन दोनों ने लिखी है बाय the way जी।
क्या बात कर रहे हो?
उसके बाद क्रांति, शक्ति, सारी कल्ट फ़िल्में Salim-Javed साहब की।
मिस्टर इंडिया। हम्म हम्म।
और जैसा कि कहा यार वो डायलॉग्स कितने वो थे, मैं आज भी फेंको पैसे नहीं उठाता, ये पुलिस स्टेशन है तुम्हारे बाप का घर नहीं।
अच्छा वाह यार।
मेरा ही गला सूख गया।
ये अमित जी ने अगर ये बाई चांस वीडियो देख लेंगे, इतना गंदे कमेंट करेंगे ना <laughs> अपनी फेक आईडी से, अगर उनकी हुई तो। कहेंगे इस बंदे ने आज के बाद मेरी मिमिक्री करी, मैं केस ठोक दूँगा तुम।
ये लड़का नहीं, ये बवासीर है,
हाँ क्या है?
बवासीर मुँह से।
इंजेक्ट इंजेक्शन लगाओ इनके, इनको ठीक कराने के लिए। तो भाई 20 अगस्त को
हाँ, 20 अगस्त को ये डॉक्यूमेंट्री है, तीन पार्ट की डॉक्यूमेंट्री रिलीज हो रही है।
जैसे रोमांटिक्स आई थी नेटफ्लिक्स के ऊपर आदित्य चोपड़ा की, ये अमेज़न प्राइम पे, तो ये अमेज़न नेटफ्लिक्स वाले मिलके इन्होंने बिल्कुल खत्म कर दिया यार लोगों को।
हाँ, ये अमेज़न प्राइम पर है।
ना कोई ऐसी फ़िल्में बन रही हैं, ना कोई ऐसी वेब सीरीज, सब चीजें जो है वो अमेज़न और नेटफ्लिक्स पे ही आ रही हैं।
हाँ, पर इन इस सीरीज के बारे में यार बड़ा इंटरेस्टिंग हो जानने के लिए कि उनका प्रोसेस क्या होता था, वो लिखते कैसे थे और कितनी कल्ट फिल्में दी हैं उन्होंने।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है जी। और मैं जो मुझे एक बात और याद आ रही, मैंने कहीं और पढ़ा था कि शोले में क्या हुआ, शोले में ना बहुत टाइम से इंटेंस मोमेंट्स ही चल रहे थे, तो सिप्पी साहब ने कहा दोनों राइटर को कि बहुत इंटेंस है, बीच में कुछ डालो यार, कुछ फनी, कुछ फन मोमेंट डालो।
जी। हम्म हम्म जी। फनी। हाँ।
कहते फन नहीं, आइटम नंबर डालते हैं।
हाँ, महबूबा महबूबा टंग
हाँ
क्या बात है। और वो भी Salim-Javed ने लिखा था।
नहीं नहीं नहीं, वो आनंद बख्शी जी ने लिखा था। हाँ, पर आइडिया उनका था कि एक आइटम नंबर डालते हैं।
हाँ, ये तो Salim-Javed जी यार बिल्कुल मतलब क्लास अपार्ट लोग थे। और अपार्ट ये क्यों हुए ये सब लोग जानना चाहते हैं कि क्यों 90s में भी आके इनकी फिल्म जो है वो नहीं आ पाई। तो सब लोगों को ये जानना है। तो 20 अगस्त को भाई सब लोगों को अमेज़न पे पता लग जाएगा। अमेज़न प्राइम वीडियो का सब्सक्रिप्शन नहीं है, आप फटाफट से ले लो, क्योंकि मैं तो भाई पहले ही दिन ये देखने वाला हूँ और जैसे ही आएगी हम लोग इसका रिव्यू लेके आपके पास आ जाएंगे।
ठीक है,
तो
क्योंकि तुम वहां ढूंढ रहे हो और मैं तुम्हारा यहाँ इंतजार कर रहा हूं।
यार ये आज के लिए मैं बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, इनका मैं निकालता हूं मैं जाके, आप तब तक कहीं जाइएगा नहीं। स्विच को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए हर जगह पे। मेरा नाम है Prashant कपूर।
मेरा नाम है Ramit और आप देख रहे हैं स्विच।